नमस्कार जन्म भूमी पर बने और सुहाद पूर्ण वाताबरण में बने इससे बड़ी बात और कोई नहीं है प्रभू श्री राम के मंदर बनबाने के लिए भारती जन्ता पार्टी वचन बद्ध है जब उनसे पूछा गया कि डेडलाइन अभी तक नहीं बनाई इस पर उन्होंने क कहा कि नहीं डेडलाइन का कोई विशय नहीं है उसके लिए तो हम प्रियास में लगातार सीग्रिता हो रही है उन्होंने कहा कि बहुत जल्द ही हम इस सपने को साकार होते हुए देखेंगे जनता पारटी ने कभी भी जो बात कहिए वही कहिए कि राम मंदिर के निर्माण के मार्ग में आने वाली बादाओं को हम दूर करेंगे और उसके लिए हम लगातार प्रियास रत हैं इस देश में भगवान शिराम का मंदिर बने जन्म भूमी पर बने और सोहाध्रपुन व कि देड्लाइन का कोई विशे नहीं है उसके लिए तो बहुत जो भी प्रियास हैं उन प्रियासों में लगातार शिगरता हो रही है और मैं समस्तियों कि बहुत जल्दी हम इस सपन को साकार होते हुए देखेंगे दारा 370 हटाने के लिए हम संकल्पे थें वो बात मैंने आपसे पहले भी कही है और इसकी साथी साथ स्वास्थ के शेत्र में शिक्षा के शेत्र में आमुल चुल परिवर्टन हो सके इसके लिए 2022 को देश की अजादी के जो 75 वर्ष पूरे होने जा रहे हैं उन 75 वर्ष में हमने 75 संकल्प लिए हैं यह 48 पेज का जो हमारा संकल्प पत्र है उसमें उन चीजों का सारा उलेख है उसमें समाज के सभी वर्गों को जोडने का प्रयास किया गया सभी वर्गों के लिए योजना हैं बहनों के लिए बहुत विशेश योजना हैं तीन तलाक को हम कानूनी स रूप अमली जामा पहना कर बैनों के लिए नयाई की भी बात हमने की गई और कुल मिला करके मैं यह कह सकती हूं कि एक बहुत सुन्दर जो बात इस संकल्पत में हैं वो किसी वर्ग मिशेश के लिए कोई बात नहीं है वो देश के 130 करोड देश वासियों के लिए सब का साथ स अब के विकास को लेकर के योजनाय बनाई गई है मैं यह कह सकती हूं कि आज भारत एक परिवार के रूप में एक बैंडिंग के रूप में एक ताकी मिसाल के रूप में संकल्पत्र के माद्धन से बंदे जागा खबर समय जगत के लिए बोपाल से समभादाता शक्ती भार प्रदेश से जुड़ी तमाम खबरों से रूबरू रहने के लिए देखते रहें खबर समय